Hello students, welcome to Topper Stock. आज है डेट 5 मई 2020। आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि इस डेट से आपको आपकी सभी परीक्षाओं में करंट अफेयर्स से रिलेटेड कौन-कौन से क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज की आपकी पहली अपडेट है, हाल ही में वर्चुअली आयोजित किए गए गुटनिरपेक्ष आंदोलन सम्मेलन में भारत की ओर से किसने प्रतिनिधित्व किया है। आपका पहला ऑप्शन है नरेंद्र मोदी, अमित शाह, जयशंकर प्रसाद और वी मुरलीधरन। देखिए, इसका राइट ऑप्शन है नरेंद्र मोदी। 2014 में प्रधानमंत्री बनने के बाद में प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा गुटनिरपेक्ष आंदोलन का यह पहला ही सम्मेलन जिसमें उन्होंने भाग लिया है। वर्तमान में गुटनिरपेक्ष आंदोलन सम्मेलन के अध्यक्ष हैं अजरबैजान के राष्ट्रपति इल्हाम अलीयेव। ठीक है, अजरबैजान की राष्ट्रपति बाकू है। जब भी आप करंट अफेयर्स का यह चैनल देखें तब पेपर पेन आपके ऑन रख लीजिए, जिससे कि आप इम्पोर्टेंट जानकारी को नोट कर सकें। सम्मेलन 4 मई 2020 को आयोजित किया गया था, जो कि एक वर्चुअल सम्मेलन था, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से आयोजित किया गया था। देखिए, अब पहले बॉक्स में आइए, नाम नॉन अलाइंड मूवमेंट या गुटनिरपेक्ष आंदोलन इसे हिंदी में कहा जाता है। सदस्य 120 हैं इसके और स्थापना 1961 में हुई थी। देखिए, गुटनिरपेक्ष आंदोलन क्या होता है। गुटनिरपेक्ष आपको नाम से समझ में जैसा कि आ रहा होगा, किसी भी गुट से निरपेक्षता बनाए रखना या अलगाव बनाए रखना, अपने आप को अलग करना गुटनिरपेक्षता कहलाती है। तो देखिए, इसकी शुरुआत कहाँ से हुई। द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त होने के पश्चात अमेरिका और वर्तमान मतलब सॉरी तत्कालीन सोवियत संघ, जो कि वर्तमान में रूस है, दो अलग-अलग खेमों में बट गया, जिसमें कि अमेरिका पूंजीवादी नीतियों का समर्थक था और रूस जो था वह समाजवादी नीतियों का पोषक और समर्थक था। अब दोनों जो सॉरी अब जो बाकी की कंट्रीज़ थी वे ये चाहती थी कि या तो अमेरिका के गुट में शामिल हों या रूस के गुट में। तो कुछ देश ऐसे भी थे जो विकासशील देश थे, जिसमें से कुछ एशिया के देश थे, लैटिन अमेरिका के देश थे और अफ्रीका के देश थे, जिन्होंने मिलकर यह निर्णय लिया कि हम किसी भी देश की या किसी भी विचारधारा के साथ में अब नहीं जाएंगे और हम अलग रहेंगे इन सब चीज़ों से। तो इसलिए गुटनिरपेक्ष आंदोलन का जन्म हुआ 1961 में, जब भारत के प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू थे। उनकी भी इस आंदोलन की स्थापना में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका रही है। आपका सेकंड अपडेट है, हाल ही में किस देश के द्वारा आर्कटिक जलवायु और पर्यावरण की निगरानी हेतु अपना पहला उपग्रह लॉन्च करने की घोषणा की है? इसमें फर्स्ट ऑप्शन है जापान, सेकंड रूस, तीसरा चीन और चौथा भारत। तो देखिए इसका राइट ऑप्शन है रूस। रूस के द्वारा हाल ही में आर्कटिक एम उपग्रह आर्कटिक जलवायु और पर्यावरण की निगरानी हेतु लॉन्च करने की घोषणा की गई है। न्यूज़ एजेंसी है स्पुतनिक, जिसके द्वारा बताया गया है कि इसका भी रेडियो इलेक्ट्रॉनिक ट्रायल चल रहा है, जिसके बाद में 2020 के एंड तक इसे लॉन्च कर दिया जाएगा। देखिए बात आती है रूस की, तो रूस की राजधानी है मॉस्को, राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन और मुद्रा है रशियन रूबल। इतना आपको इस क्वेश्चन में से याद रखना है। नेक्स्ट अपडेट है आपकी आज की, किस राज्य सरकार द्वारा शहरी क्षेत्र में रहने वाले लोगों को कम से कम 120 दिनों के रोजगार की गारंटी देने वाली मुख्यमंत्री रोजगार गारंटी योजना लागू की गई है या लॉन्च की गई है? पहला ऑप्शन है कर्नाटक, सेकंड है हिमाचल प्रदेश, थर्ड है मध्य प्रदेश या राजस्थान। तो इसका राइट ऑप्शन है हिमाचल प्रदेश। देखिए हिमाचल प्रदेश की कैबिनेट की बैठक हुई, जिसकी अध्यक्षता हाल ही में मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने की और उन्होंने बताया कि कोरोना महामारी के चलते अर्थव्यवस्था भारी मंदी के दौर से गुजर रही है, जिससे कि रोजगार लोगों के छिन रहे हैं। ऐसे में शहरी लोगों को रोजगार की व्यवस्था करने के लिए उन्होंने 120 दिन के गारंटीड रोजगार देने की लिए इस योजना को लॉन्च किया है और उन्होंने कहा है कि अगर आवश्यक हुआ तो वे उन्हें स्किल डेवलपमेंट की ट्रेनिंग प्रोग्राम भी उसके लिए चलाएंगे। देखिए अब बॉक्स में आते हैं। हिमाचल प्रदेश की राजधानी है शिमला, जो कि ग्रीष्मकालीन राजधानी है। धर्मशाला शीतकालीन राजधानी है। सीएम जयराम ठाकुर हैं और राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय हैं। इतना आपको इस प्रश्न में से याद रखना है। आपके नेक्स्ट अपडेट है, हाल ही में विकसित यूवी कीटाणु शोधन टावर यूवी ब्लास्टर का निर्माण किसने किया है? आईआईटी इंदौर, इसरो, डीआरडीओ या आईआईटी तिरुपति। देखिए इस यूवी ब्लास्टर का निर्माण किया गया है डीआरडीओ के द्वारा। डीआरडीओ ने अभी इस यूवी ब्लास्टर के निर्माण के बारे में जानकारी देते हुए बताया है कि यह ब्लास्टर ऐसी प्रयोगशालाओं और कार्यालयों में इलेक्ट्रॉनिक उपकरण, कंप्यूटर और अन्य गैजेट जिन पर रासायनिक विधियों से कीटाणुशोधन नहीं किया जा सकता है, उसके लिए इस ब्लास्टर का उपयोग किया जाएगा। बात आती है डीआरडीओ की, तो डीआरडीओ की स्थापना हुई थी 1958 में। मोटो है बलस्य मूलम विज्ञानम, जिसे इंग्लिश में कहेंगे स्ट्रेंथ्स ओरिजिन is science.
ठीक है, इतना आपको इस क्वेश्चन में से याद रखना है। नेक्स्ट अपडेट है आपकी ग्रामीण स्वयं सहायता समूह द्वारा बनाई गई दैनिक उपयोग की वस्तुओं या उत्पादों को प्रदर्शित करने एवं सरकारी खरीदारों तक पहुँच बनाने हेतु किस ऑनलाइन सुविधा का प्रारंभ किया गया है। इसमें आपके ऑप्शंस हैं सहज उत्पाद, the Gram collection, the Saras collection या उत्पाद at the rate of Gram. देखिए, इसमें आपका सही उत्तर है the Saras collection. The Saras collection को ई मार्केट प्लस जो गवर्नमेंट का है, जी ई एम जिसे बोलते हैं, GeM, government e market plus, उसमें एक ऑप्शन की तरह ऐड किया गया है, जिससे कि जो ग्रामीण स्वयं सहायता समूह होते हैं वे अपने द्वारा बनाए गए दैनिक उपयोग के वस्तुएँ या उत्पादों को इस पर लिस्ट कर सकें और गवर्नमेंट एजेंसीज जो भी हैं जो कि इनसे सामान खरीदती हैं वे उसका स्टेटस जान सकें। इसमें पाँच उत्पाद श्रेणियाँ शामिल की गई हैं, जैसे कि हस्तशिल्प, हथकरघा और वस्त्र, कार्यालयों में इस्तेमाल होने वाला सामान, किराना और पेंट्री और व्यक्तिगत देखभाल और साफ सफाई की श्रेणी इसमें दी गई है। इसमें क्या हो सकेगा इससे कि जो राष्ट्रीय स्तर पर, राज्य स्तर पर, जिला एवं ब्लॉक स्तर पर पदाधिकारियों के लिए एक डैशबोर्ड प्रदान करेगा, जिससे कि वे क्या कर सकेंगे, उत्पादों की संख्या इत्यादि की जानकारी इस पोर्टल से ले सकेंगे। तो ये आपकी मुख्य परीक्षा और आपकी प्रारंभिक परीक्षा दोनों के दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट अपडेट है आपकी, किस राज्य ने हाल ही में शराब के अधिकतम खुदरा मूल्य एमआरपी पर 70% स्पेशल कोरोना फीस लगा दी है? देखिए, आपके ऑप्शन हैं महाराष्ट्र, दिल्ली, कर्नाटक और उत्तर प्रदेश। इसका सही जवाब है दिल्ली। दिल्ली में हाल ही में लॉकडाउन 2.0 के बाद में शराब दुकानों को कुछ वक्त के लिए खोले जाने की मंजूरी सरकार के द्वारा दी गई थी, परंतु अत्यधिक भीड़ के चलते कई दुकानों पर लाठीचार्ज पुलिस के द्वारा किया गया और कई दुकानों को बंद भी करवाना पड़ा। जिससे निपटने के लिए सरकार ने एक नई तरकीब, एक नया सुझाव दिया है कि एमआरपी पर अब सत्तर फीसदी स्पेशल कोरोना फीस शराब के ऊपर लगाई जाएगी। देखिए, अब दिल्ली दिल्ली की बात आई है तो दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल, राज्यपाल हैं अनिल बैजल। कुल विधानसभा सीटें हैं सत्तर और लोकसभा सीटें हैं सात। इतना आपको इस प्रश्न में से याद रखना है। आज की आपकी नेक्स्ट अपडेट है, हाल ही में पाकिस्तानी वायुसेना के पहले हिंदू पायलट कौन बन गए हैं? विक्रांत गुप्ता, दिलीप सिंह, राहुल देव या वरुण खन्ना। इसमें आपका सही जवाब है राहुल देव। पाकिस्तान के इतिहास में पहली बार किसी हिंदू युवक को वायुसेना में जीडी पायलट के तौर पर चुना गया है। पाकिस्तानी मीडिया में छपी खबरों के माध्यम से ये जानकारी दी गई है।
देखिए, बात आती है पाकिस्तान की, तो पाकिस्तान की राजधानी है इस्लामाबाद और राष्ट्रपति हैं आरिफ अल्वी। इतना इस प्रश्न में से आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कार्मिक और प्रशिक्षण विभाग द्वारा हाल ही में जारी एक आदेश अनुसार केंद्र सरकार जम्मू कश्मीर और लद्दाख में कार्यरत कर्मचारियों के सभी सेवा मामले कैट की किस बेंच के द्वारा सुने जाएंगे? आपके ऑप्शंस हैं Jammu Kashmir bench, Lucknow bench, Delhi bench या जबलपुर बेंच। इसका सही जवाब है जम्मू कश्मीर बेंच। देखिए, अभी हुआ क्या था हाल ही में कि एक वकील के द्वारा एक आदेश को मिस इंटरप्रेट कर दिया गया था, जिसमें कि लिखा गया था कि चंडीगढ़ बेंच के द्वारा जम्मू कश्मीर के मामले सुने जाएंगे। मेन बेंच चंडीगढ़ चंडीगढ़ है और जो उसकी सर्किट बेंच है जम्मू कश्मीर में वह लगातार कार्यरत है। तो जो मामले हैं डीओपीटी जो है department of personnel and trainings, कार्मिक मंत्रालय के द्वारा यह आदेश जारी किया गया है कि जो जम्मू कश्मीर के मामले हैं वे जम्मू कश्मीर की बेंच के द्वारा ही सुने जाएंगे, इसके लिए चंडीगढ़ जाने की ज़रूरत नहीं है। अब बात करते हैं केंद्रीय प्रशासनिक न्यायाधिकरण की, तो इसका गठन जो है संविधान के अनुच्छेद 323 ए के अंतर्गत किया गया था और इसका उद्देश्य है लोक सेवाओं द्वारा नियुक्त व्यक्तियों की भर्ती और सेवा की शर्तों के संबंध में विवादों और शिकायतों पर निर्णय करना। बेंच पूरे भारत में केंद्रीय प्रशासनिक न्यायाधिकरण में 17 बेंच और 21 सर्किट बेंच हैं और इसकी जो प्रिंसिपल बेंच है वो दिल्ली में कार्यरत है। ठीक है, इतना आपको इस प्रश्न में से याद रखना है। नेक्स्ट अपडेट है आईआईटी तिरुपति द्वारा कोविड 19 पर आधारित विकसित किए गए वेब आधारित गेम का नाम क्या है? Covid fighter, here I am mister Covid, Covid chaser या सर्वाइव कोविड 19। इसका राइट ऑप्शन है survive Covid 19। Indian Institute of Technology Tirupati ने हाल ही में सुरक्षा प्रोटोकॉल को मजबूत करने के लिए एक वेब और मोबाइल गेम बनाया है जिसका नाम है सर्वाइव कोविड 19। इतना आपको इसमें से याद रखना है। ठीक है, आपकी नेक्स्ट अपडेट है कोरोना संक्रमितों की वाहन के भीतर से ही कैमरा एवं इंफ्रारेड से जांच करने हेतु संजीवनी वाहन कहाँ शुरू किया गया है? छतरपुर मध्य प्रदेश, छिंदवाड़ा मध्य प्रदेश, सागर मध्य प्रदेश या इंदौर मध्य प्रदेश। इसमें आपका राइट ऑप्शन है छतरपुर मध्य प्रदेश। राजनगर एक स्थान है छतरपुर में स्थित है, जिसमें संजीवनी वाहन नाम से एक वाहन तैयार किया गया है प्रशासन के द्वारा, जिससे कि अंदर बैठे-बैठे जो कोरोना परीक्षण कर्मी हैं वे कोरोना संदिग्ध व्यक्ति की जांच कर सकते हैं। इसमें बाहर कैमरा एवं इंफ्रारेड लगा होगा एवं पीपी जो ई किट होती है उसकी भी इसमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इतना आपको इस प्रश्न में से याद रखना है। देखिए, कल का जो प्रश्न है उस पर चर्चा कर लेते हैं जो आपके लिए दिया गया था। दारोजी स्लॉथ बियर सेंचुरी कहाँ पर स्थित है? उत्तराखंड, मेघालय, राजस्थान या त्रिपुरा में? इसका राइट ऑप्शन है कर्नाटक। माफ़ कीजिएगा, इसमें ऑप्शन में नहीं दे पाए हैं ये, परंतु इसका राइट ऑप्शन है कर्नाटक। देखिए, स्लॉथ बियर भालुओं की एक प्रजाति होती है जो भारतीय उपमहाद्वीप में पाई जाती है। आई you C N जो जानवरों की विशेष ग्रस्त जो जानवर होते हैं, संकटकालीन जो जीव होते हैं, उनकी जो सूची जारी करता है, उसमें संकटग्रस्त श्रेणियों में स्लॉथ बियर को रखा गया है। लॉकडाउन के चलते हाल ही में आंध्र प्रदेश में इन्हें देखा गया था, इसलिए यह प्रश्न आपसे यहाँ पर पूछा गया है, इसलिए चर्चा का विषय बना हुआ है, इसलिए आप इसे याद रखेंगे। आज के लिए आपका क्वेश्चन है, विश्व में भारत का कोयला भंडारण में कौन सा स्थान है? दूसरा, तीसरा, चौथा या पांचवा? मैं आपसे फिर से एक बार कहूँगा कि आप अपना उत्तर कमेंट बॉक्स में विवरण के साथ लिखा करिए, क्योंकि जो चीज़ें आप एक बार लिख देंगे उन्हें फिर आप भूलेंगे नहीं। If you find this video useful please like it. अगर आपको ये वीडियो अच्छा नहीं लगा तो आप उसको डिसलाइक करें। Thank you. Channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें।